सूरत में फैला बदमासो का आतंक और सूरत बना अबरात की नगरी में आज हम बात करने जा रहे हैं सूरत के लिमबायत इलाके की तो आपको बता दें के सूरत के लिंबायत इलाके के मीठी खाड़ी नूरे इलाही नगर गली नंबर 13 में रहने वाले 19 वर्सिय अनवर उमर नामक लड़का तारीक 27-5-2018 को लिंबायत से दुपेर को एक बजे लापता हुआ था और गतरोष तारीक 28-5-2000 के दिन सचीन पुलिस थाने की हद में अनवर की हत्या की हुई लास बरामद होने से पूरे इलाके में भारी संसनी फैल ग़ी घटना की जानकारी पुलिस को मिलने पर लिंबायत पुलिस का काफला घटना की जगा पर आ गया पुलिस को मुरूतक यूवक की बोडी के पास से एक्टिवा गाड़ी मॉबाइल बरामत हुए मुरूतक यूवक की बोडी पर धारदार हत्यारों के निशान पाए गए आपको बता दे के मुरूतक अन्वर के पापा को गत एक दिन पहले साम को तीन अंजान कॉल आये थे और किसी अंजान बदमासों ने अन्वर को छोड़ने के लिए पैसो की मांगी और फिरोती के नाम पर अन्वर के पिता से एक लाख पचास हजार रुपे ही मांगी इसके इलावा मरने वाले यूवक के मोबाइल से भी कॉल किये गए थे पुलिस को आखरी कॉल का लोकेशन मिला जिसके तरह चल्थान की ये फरियाद लिंबायद के पियाई साहिब के पास हुई इस दिसा में आगे की जांच लिंबायद पुलिस ने सुरू की मुहम्मद आरिफान जागिरन पठान समाजी कारे करता हूं घटना ये बनी कल हमको ये मालूम पड़ा है कि इनका बच्चा 27 तारीक एक बज़े साला पता है और साम को तीन से चार कॉल है फिर होती की मांग कि और उनने बोला भी कि हम पैसा आपको दे देंगे उसके बाद ये फर्यात करने के लिए लिमबायत पुलीस टे neighbourhood गए ये अरवारे साथ में शाती ये यह मेमूब भाई ये साथ में ले गये वाल जानकार है कि यह प्रशम करने वाले गुनेगार है बोडी ये सचीन के कपलेटा के आगे कोई खरवासा के आगे कोई एक जंगल से बोडी मिली वाडी से सचीन के हद में देखने से ऐसा लगता है कि उसका पहले गला घोटा गया गले के अंदर में डोरी थी और उसके बार उसके गले के अंदर में बियर की बोतल से वार किया हु 97 News, Surat